जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, हमारी आज की कहानी है सोना की नाक बड़ी तेज और ये जो है प्रथम बुक्स पर पब्लिश की गई है। कहानी को ध्यान से ज़रूर सुनना और जब आप कहानी देख लें तो उसे अपने शब्दों में लिखने की कोशिश करना। इसके लेखक हैं विनीता कृष्णा और इसके चित्र बनाए हैं सुविधा मिस्त्री ने। सोना के चाचा की बर्फ़ की चुस्कियों की दुकान थी। बच्चों, आपको भी अच्छी लगती होगी बर्फ़ की चुस्कियाँ, गर्मियों में बहुत मज़ा आता है उसे खाने में। एक दिन सोना चाचा की दुकान पर गई। चाचा तरह तरह के स्वाद और खुशबू वाले रस तैयार कर रहे थे। चार चार पतीलों में आग पर इकट्ठे रस पक रहे थे। सोना ने कहा, चाचा, मैं भी रस पकाऊँगी। चाचा बोले, नहीं सोना, तुम बस ध्यान से देखो। चाचा ने एक पतीले में रंग और खुशबू डाला। सोना ने सूंघ कर कहा, मुझे ये खट से लगने वाली गंध, चाचा ये काली खट्टी चुस्की का रस है ना? ठीक सोना। चाचा ने पतीला हटाया, मगर कुछ और गंध भी है। सोना ने नाक सिकोड़ी, अच्छी गंध नहीं है चाचा ये। चाचा ने दूसरे पतीले में मसाला डाला, हाँ यह है भीनी मीठी खुशबू। सोना ने गहरी सांस ली और यह है अनारी मीठी चुस्की। वाह सोना, यह भी ठीक है। चाचा ने दूसरा पतीला उठाया, मगर कुछ और बेकार सी गंध भी है चाचा। सोना ने नाक सिकोड़ी। अब मैं डाल रहा हूँ गुलाबी शीरे की चुस्की का मसाला। चाचा ने तीसरे पतीले में करछी चलाई। ठीक गंध है सोना? कुछ लगने लगा है पतीले में चाचा, सोना ने जोर से बोला। चाचा ने पलटकर झांका, रबड़ के पतीले को झटपट आग से उतार लिया। शाबाश सोना, चाचा ने रबड़ी को दूसरे साफ पतीले में पलटा। रबड़ी चुस्की को बचा लिया, यह तो पतीले में लगने ही लगी थी। सबसे पहले रबड़ी चुस्की सोना को देते हुए चाचा ने सोना को प्यार से थपथपाया। हमारी सोना बहुत सयानी सोना है। तो बच्चों, सोना की नाक इतनी तेज थी कि उसने सारी गंध महसूस कर ली, पहचान लिया कौन सी गंध अच्छी है कौन सी बुरी, और इस उसकी इसी खूबी की वजह से उसने रबड़ी वाली जो चुस्की थी उसको जलने से बचा लिया। फिर मिलती हूँ आपसे, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।